दसरा यानि दसों इंदरियों के उपर विजय प्राप्त कर लेड़ा जब तक आप इन दसों इंदरियों के उपर विजय प्राप्त नहीं करोगे आप आगे नहीं बढ़ पाऊगे कितना भी परियास कर लो, कितने भी कोशिश कर लो, कितने भी हाथ पेर मार लो, कितने भी बातें बना लो, कितने भी कथाएं सुन लो, कितने भी उत्तर ढूंड लो, कितने भी परशन पैदा कर लो, कितने भी संकलप पैदा कर लो, कितने भी विचार पैदा कर लो, कितने भी भाग लो, कितने भी बचलो, काम नहीं होगा। यानि रावण का जो मरने का खेल है, यानि जो ये मन रूपी रावण है, दस चीश है इसके यानि दसो इंदरियां, बार बार शिर काट रहा है, नाभी या अमरत, यानि नाभी के अंदर जो सोई पड़ी उर्जा है, वो, जब तक उसके उपर बान नहीं लगेगा, वो जगेगी नहीं, ऐसे ही सोई पड़ी रही है। उस खुंडलेनी सक्ति को जागरत करना, उन्होंने कहा, कि आप इसके बार बार सिर क्यों काट रहे हैं। पर्सन ये उकता, राम को तो सुब कुश पता, वीभिशन ने बता भी दिया कि नाभी में तीर मारो लिकनों वो फिर भी बार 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 शिर काट रहे है। गई प्रभू आप इतना समय क्यों लगा रहे हैं क्यों बार-बार आप ये सिर काट रहे हों सीधा तीर मारो हर्दे के अंदर कर दो इन्होंने कहा एही के हर्दे बस जान की जान की और मम वास है और जान की जी के हर्दे में मेरा वास है यानि श्री राम जी का वास्त है और मेरे उदर में यानि मेरे अंदर में अनेको भून ब्रमान है अगर मैंने रावन के हर्दे में तीर चला दिया या रावन के हर्दे में तीर मार दिया तो सब का सब ब्रमान स्वापत हो जाएगा समझे आप इसकारत कि एक तीर के दोरा पूरा का पूरा ब्रमान नश्ट हो जाएगा कुछ भी शेष नहीं रहेगा क्योंकि उसके हर्दे में परकरती को उन्होंने दान कर रख जाए और परकरती के हर्दे में वो परमात्मा विराजमान रहती है जब एक दूसरे के अंदर विराजमान है और वो छोड़ नहीं पा रहे है इस कारण से बार बार उनका द्यान भंग करने के लिए उनकी जो लो लगी हुई थी उसको तोड़ने के लिए उनकी जो एकागरता मा शीता के अंदर जो लगी हुई थी उसको भंग करने के लिए जिस परकार से आप का द्यान एकागर लगा हुआ हो आपको सरीर को कहीं चोट लग जाए द्यान एक्टम चोट के उपर होगा कहीं दर्द शरू हो जाए द्यान दर्द के उपर जाएगा उसी परकार से उसका ध्यान भंग करने के लिए उसका वहाँ से वो तार डोरी कट करने के लिए कि वहाँ से तार तूट जाए और हरदे से उसका रूप हट जाए जो ही उसका रूप हटा एक पल भी नहीं लगाया उन्होंने कि एक पल लगा हो वो हटा तो काम ने पट गाए इस का वरणन सब लोग अपने अपने तरीके से करते हैं अपने अपने विचारों से करते हैं मैंने यह जो बोल दिया इसके उपर भी आप हजारों लोग हजारों परकार से विचार करें कोई सही बताएगा कोई गलत बताएगा कोई अच्छा बताएगा कोई नया बताएगा कोई पुराना बताएगा कोई किसी के विचार बताएगा कोई मेरे विचार बताएगा अनंत अनंत परकार से इसकी विवेशनाए करेंगे कोई अच्छा बताएगा कोई बुरा बताएगा अर्थ ये अच्छे बुरेगा नहीं है अर्थ ये है कि आपने अपना दसेरा मनाया या मातर मिठाईयां और भोजन और ये तिवहार मना करके अस्तित्व को भूल गई आप ये बाहरी कर्म करते करते थुड़ा अंदर में जाकने की भी कोसिश कीजिए अपने को उस तराजु में तोलने का परियतन कीजिए जिसमें आप तोल करके अपने आपको जान सके अपने आपको खोद सके अपने आपको पा सके अपनी दस्सों इंद्रियों के उपर काबू हो सके और आपके अंदर में जो ये रावन रूपी राक्सस बैठा हुआ है इसका वद्ध किया जा सके और आप इन गुनाईयों के उपर अच्छाईयों की विजय प्राप्त हो सके ऐसा प्रियासर प्रियतन हर से में करते रही है